हलो गाईज, वेलकम लिए और यूट्यूब चैनल एक चीज के इस्तिमाल से आप अपनी डाड़ी को घना, काला और चमकदार बना सकते हैं जानेंगे आज के वीडियो में अगर आपने अभी तक हमारा चैनल शॉट इंडियन ड्रैमेडी सब्सक्राइब नहीं करा है इसके बाद आपको लेना है आदी कटोरी नारिल का तेल कटे हुए आवले को और नारिल के तेल को आपको अच्छे से मिलाना है और मिलाने के बाद आपको इस तेल को गरम करना है आपको नारिल के तेल को तपता गरम करना है जब तक कि आवले का टुकडा काला ना हो जाए और उसका रंग ना बदल जाए इसे ठंडा करके डाड़ी के बालों पर लगाना है और इसे लगाने से डाड़ी के बालों में शाइनिंग बढ़ती है डाड़ी के बाल घने होते हैं, डाड़ी और मूचों के बालों के सफेदी भी दूर होती है अगर आपके पास आवला नहीं है, तो आप एक चमश आवले का पाउडर भी इस्तमाल कर सकते हैं और उसे नारिल के साथ गरम करके खंडा होने के बाद डाड़ी पे लगा सकते हैं हम नारिल का तेल और आवला इसलिए इस्तमाल कर रहे हैं क्योंकि नारिल के तेल के अंदर फैटी एसिड्स और मिल्रल मौजूद होते हैं जो कि डाड़ी के बालों को छमकदार बनाते हैं आवला के अंदर विटामिन C बहुत भर पूर मात्रमें होता है बबाए